Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. अपीलार्थी की ओर से विद्वान अधिवक्ता का प्रखर तर्क है कि प्रत्युत्तरदातागण को कर्मकार प्रतिकार अधिनियम 1923 के अधीन मुआवजा अधिनिर्णित किया गया था और इस प्रकार उनको मोटर यान अधिनियम 1988 के अधीन मुआवजे के लिए दावा करने से अपवर्जित किया गया था। उक्त उद्धृत धारा एक सौ सड़सठ पर विश्वास करते हुए यह निर्दिष्ट किया गया था कि दावेदारों को कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 या मोटरयान अधिनियम 1928 के अधीन मुआवजे की अपेक्षा करने के लिए विकल्प उपलब्ध था। विद्वान अधिवक्ता के अनुसार दावेदार कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 के अधीन मुआवजे की अपेक्षा करने के लिए उक्त विकल्प का प्रयोग किए थे। इस निमित्त यह बताया गया था कि दावेदार जो कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 के अधीन मुआवजा स्वीकार किए हैं, मोटरयान अधिनियम 1988 की धारा एक सौ सड़सठ के अधीन मोटरयान अधिनियम 1988 के अधीन मुआवजे की अपेक्षा करने से उसी दुर्घटना के कारण प्रवारित किए गए थे। पूर्वोक्त तर्क का समर्थन करने के लिए अपीलार्थी बीमा कंपनी की ओर से विद्वान अधिवक्ता ने नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड बनाम मस्तान एवं एक अन्य में इस न्यायालय द्वारा प्रदत्त विनिश्चय पर विश्वास किया है। निर्दिष्ट विश्वास इसमें अभिलिखित निम्न संपरीक्षण पर किया गया था। मोटर यान अधिनियम 1988 की धारा एक सौ पैंसठ के निबंधनों में दावा अधिकरण की स्थापना पर मोटर दुर्घटना के पीड़ित को उस अधिनियम की धारा एक के निबंधनों में उस अधिकरण के समक्ष मुआवजे के लिए आवेदन करने का अधिकार है। दावा अधिकरण की स्थापना पर मोटर दुर्घटना से उद्भूत मुआवजे के लिए दावा स्वीकार करने के लिए सिविल न्यायालय की अधिकारिता उस अधिनियम की धारा 175 द्वारा समाप्त हो जाती है। अधिकरण की स्थापना तक दावा सिविल न्यायालय के माध्यम से अपकृत्य में दावा के रूप में प्रवर्तित किया जाता था। मोटर दुर्घटना दावा अधिकरण की अनन्यता को मोटरयान अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ द्वारा एक उदाहरण द्वारा छीना जाता है, जब दावा कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 के अधीन भी आ सकता था। धारा यह प्रावधान करती है कि मोटर दुर्घटना से उद्भूत मृत्यु या शारीरिक उपहति जो कर्मकार प्रतिकर अधिनियम के अधीन मुआवजे के लिए दावा भी उद्भूत कर सकता है, अधिनियम के अधीन प्राधिकारियों के माध्यम से प्रवर्तित की जा सकती है। इस निमित्त विकल्प पीड़ित या उसके प्रतिनिधि के पास है, किंतु धारा एक सौ सड़सठ यह स्पष्ट करती है कि दावा दोनों अधिनियमों के अधीन कायम नहीं रखा जा सकता था। अन्य शब्दों में दावेदार जो मोटर दुर्घटना के कारण मोटर अभियान अधिनियम 1988 और कर्मकार प्रतिकर अधिनियम दोनों के अधीन मुआवजे का दावा करने के लिए हकदार हो जाता है, को संबद्ध फोरम के समक्ष अधिनियमों में से किसी के अधीन कार्यवाही करने का विकल्प प्राप्त है। अधिनियमों में से किसी के अधीन प्राधिकारी या अधिकरण के समक्ष दावा को सीमित करके विधानमंडल में उपचार के चुनाव की अवधारणा को शामिल किया है, जहाँ तक दावेदार का संबंध है। स्टॉप।